दोस्तों ट्रेंस में सफर करना सभी को बहुत पसंद होता है लेकिन क्या हो अगर ये सुहाना सफर अचानक से डरावना और खौफनाग बन जाए क्योंकि कभी-कभी कुछ ट्रेंस ऐसे मोडो ब्रिज और टैनल्स में से गुजरती है जिसके कारण ट्रेंस के सफर से लोग ट्रेंस के बारे में आज आप जानेंगे जिसमें से एक खतरनाग ट्रेक तो इंडिया में ही मौजूद है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना नमस से दोस्तों बर्मा के शहर रंगून से थाइलेंड के शहर बैंकॉक को जोडने वाले एक मात्र रेल्वे ट्रेक को द पूरा बनकर तयार हुआ था साथ ही इस रेल्वे ट्रेक को वर्ल्ड वर्स सेकिंड के दोरान बनाया जा रहा था ताकि इसकी मदद से हत्यार ट्रांस्पोर्ट किये जा सके इस रेल्वे ट्रेक को बनाने के लिए जंग में पकड़े गए कैदियों और गरीब सिविलियन्स का इस्तेमाल किया गया था और इसे बनाते वक्त लगभग 90,000 सिविलन मजदूर और 12,000 कैदियों की कवाई नदी में गिरकर मौत हो गई थी और इसलिए इस ट्रेक को दा डैथ रेल्वे ट्रेक का नाम दिया गया था इस रेल्वे ट्रेक की लंबाई लगभग 415 किलोमीट इस ट्रेक के एक तरफ माउंटन है तो दूसरी तरफ गहरी कवाई नदी है वर्ल वार 2 के बाद 1947 में इस रेल्वे ट्रेक को बंद कर दिया था लेकिन 10 साल बाद 1957 में इस रेल्वे ट्रेक को फिर से चालू कर दिया गया और तब से ये रेल्वे ट्रेक टूरिट्स के लिए एक attractive जगह बन गया है जिन लोगों को adventure का शोक है उन्हें इस train का सफर जरूर करना चाहिए क्योंकि आज भी जब train इस train पे से गुजरती है तो एक तरफ नदी और एक तरफ पहाड और ठंडी ठंडी हवाएं लोगों का दिल दहला देती है नमब सिक्स लगभग 180 किलोमीटर लंबा है ये track कैनेडा और अमेरिका को जोड़ता है ये railway track अलास्का के बेहत खातरनाक उचे पहाड घैरी खाईयों और घने जंगलों से होकर गुजरता है इस railway track को सोने यानि गोल्ड की तलाश के लिए बनाये गया था इस track के बहुत से हिस्से आज भी लकड़ियों से बने हुए है लेकिन धीरे धीरे इन लकड़ियों वाले हिस्सों को बदला जा रहा है इस अलास्का रूट पर बनाये railway track काफी पतला है जिसके वज़े से trains को बहुत धीमी स्पीड से इनके उपर से ले जाये जाता है इस पूरे track में छोटी-छोटी सुरंगे भी आती है साथी स्ट्रेक के बीच आने वाली किसी-किसी खाय की गहराई तीन हजार फीड से भी ज़्यादा गहरी होती है दोस्तों असली खतरा तो सर्दियों का वक्त होता है जब बर्व की वज़े से ये track ढख जाता है स्नोफॉल की वज़े से एक्सिडेंट होने के chances बहुत जादा बढ़ जाता है और सुरंगे भी अंधेरों से भरी होई होती है इन ट्रेंस में सफर करने वाले लोग जब तक ट्रेंस से उतर नहीं जाते तब तक बुरी तरह से डरे हुए ही रहते हैं और अपने fingers क्रॉस करके बैठे रहते हैं इस track का नाम White Pass अलास्का के पहाडों की उची चोटी White Pass के उपर रखा गया था नमब 5, Most Crowded Train, Bangladesh बांगलादेश भारत का पडोसी देश है दोस्तों लेकिन क्या आप जानते हैं हमारे इस पडोसी देश में ट्रेंस का सफर करना कितना खतरनाक होता है आप बांगलादेश की ट्रेंस सेर्विस के बारे में सुनकर और देखकर हैरान हो जाएंगे लोग बैट और लटक जाते हैं बांगलादेश के लोग अपने जान की परवा किये भीना इन ट्रेंस में सफर करते हैं दोस्तों बांगलादेश में रिसोर्सेस कम है और पॉपिलिशन बहुत जाता है और यहीं वज़ा है कि ट्रें डिपार्टमेंट के गार्ड्स भी इन लोगों को ट्रें पर चड़ने और सफर करने से नहीं रोकते हैं इस तरह की क्रावड़ ट्रें में रोज बहुत सार एक्सिदेंस होते हैं जिसमें ना जाने कितने लोग अपने जान तक गवा देते हैं इस ट्रें का सफर दिखने में जितना फणी लग रहा है असल में ये उत्रा ही ज़्यादा खतरनाक होता है ट्रेक नमर फोर डेविल स्नोस ट्रेन एक्वाडर डेविल स्नोस ट्रेक नाम तो सुनने में ही डरावना लग रहा है दोस्तों जब आप इस ट्रेक के बारे में जानेंगे और देखेंगे तो आपको और जादा डर लगने वाला है दोस्तों इस ट्रेक का कंस्ट्रक्शन 1899 में शुरू हुआ था और ये रेल्वे ट्रेक 1908 में बनकर तयार हुआ था इस ट्रेक को बनाने में 4000 मजदूरों को लगाया गया था जिसमें से 2000 मजदूरों की ट्रेक बनाते वक्त चान चली गई थी असल में इस ट्रेक को बनाते वक्त इस पहाड़ पर मौजूद कीडे मकोडे आने वाले भूकमपो और पहाड से गिरने की वज़े से इन मज़ूरों की मौथ हो गई थी और इसलिए इस railway track को devil snow train track कहा जाता है इसके अलावा अगर आप इन तस्वीरों में देखेंगे आपको पता चलेगा उपर से देखने पर इस पहाड की शेप किसी devil के face की तरह ही लगती है इसलिए इस track का ये नाम रखने की एक वज़ा पहाड की ये शेप भी है ये railway track भैतरीन इंजिनिरिंग का एक बहुत अच्छा एक्जम्बल है जो कि करीब 12 किलो मेटर लंबा है ये train अलाव सी और सिलाम बे को चूड़ती है जिसके लिए ये train एंडीज माउंटेन की उपर से गुसरती है इस track के एक साइड उचा सा पहाड है तो दूसरे तरफ गहरी खाई है जिसको देखकर सफर कर रहे लोगों को चक्कर आने लगते हैं ट्रैक पर बहुत से ट्विस्ट और टंस भी है जो इस track को और जदा खतरनाग बना देते हैं साथ ही इस track की उचाई उपर चरते चरते धीरे धीरे समंदर तल से 9000 फीट तक पहुंच जाती है ये track दुनिया के सबसे खतरनाग railway tracks में से एक है अर्जेंटीना में बना सांता पॉलवारेलो railway track दुनिया के खतरनाग railway tracks में से एक है ये railway track नौर्थ अर्जेंटीना को चिली से जोडता है इस railway track का निर्मान 1921 में शुरू किया गया था जो 27 साल बात पुरा हो पाया था ये track लगभग 217 किलोमीटर लंबा है ये पूरा railway track कुल 29 ब्रिजेस और 21 टनल से होकर गुजरता है जिसमें लगभग 16 घंटों का वक्त लग जाता है ये train पहाडों के 20 से 11 खाईयों के उपर से गुजरती है इस train का track जमीन से लगभग 4220 मीटर की उचाई पर बना हुआ है इसके अलावा ये train उचे-उचे माउंटेन से भी होकर गुजरती है जैसा कि आप तस्यरों में देख सकता है कि ये train खितनी जादा उचाई पर से गुजर रही है इसके अलावा ये track भहुत से खतरनाक मोडो और टर्न से भी होकर गुजरता है खतरनाक track होने के वज़े से यहां का train department हर train के आने से पहले track के पूरी जाज करता है ताकि कोई दुरगटना ना हो सके जब ये train इन पुलों के उपर से गुजरती है तो इसके अंदर बैटे हुए लोगों के हवाईयां उड़ जाती है और साथ ही ये दुनिया की पाँच भी सबसे उची रेल सर्विस भी है जर्मनी में एक पी ट्रेन जलती है जिसका सफर बहुत ज़दा खतरनाक और कुछ हद तक मज़ेदार होता है दरसल दोस्तों इस ट्रेन का ट्रेक सीधा नहीं होता है बलकि इसकी पटरी टेडी मेडी होती है जिसकी वज़े से जब ये ट्रेन ट्रेक पर चलती है तो लगता है कि ट्रेन जैसे डांस कर रही है टेडी मेरे पट्रिया होने के वज़े से इस ट्रेन का पट्री पर से उतर जाना बहुत ही कॉमन बात है इसलिए इस ट्रेन को हमेशा कम स्पीड पर ही चलाया जाता है असल में इस ट्रेन का निर्मान लोगों के सफर के लिए नहीं बलकी सुरंग बनाने और कंस्ट्रक्शन के कामों के लिए किया गया था रद तो और इस ट्रेन के पट्रिया टैंपरेरी होती हैं, जिनने आराम से एक जगह से हटा कर दूसरी जगह लगाया जा सकता है इस ट्रेन में खर्चा कम होता है जैसे कि आप पिक्चर्स में देख सकते हैं इस ट्रेन में बैठने पर किसी रोलर कोस्टर में बैठने जैसी फीलिंग आती है लेकिन खर्चा कम हो या काम एफिशन्ट हो जाए अब जान तो हर किसी को प्यारी होती है और इन टेड़ी मेडी पर चलने वाली ट्रेन कभी भी safe नहीं हो सकती है ट्रेक नमबर वन रामेश्वरम रेल्वेड ट्रेक इंडिया चैन्नाई एक्स्प्रेस मूवी में आपने रामेश्वरम नदी का नाम तो सुनाई होगा दोस्तों दुनिया के सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक्स में से एक रामेश्वरम रेलवे ट्रैक भी है जो कि इंडिया में ही है ये रेलवे लाइन तमिन लाडू के रामेश्वरम को पामन आइलेंड से जोड़ती है ये railway track रामेश्वरम नदी से होता हुआ इंडियन ओशन के पास पामन आइलेंड तक बना हुआ है इसलिए इसे पामन ब्रिज भी कहा जाता है इस ब्रिज का निर्मान आउगस्ट 1911 में शुरू किया गया था और 24 February 1914 में ये ब्रिज पूरा बनकर तयार हो गया था इस ब्रिज की कुल लंबाई लगभग 2 किलो मीटर है जैसा कि आप इन तस्यूरों में देख सकते हैं ये railway track रामेश्वरम नदी से बस थोड़ी सी उचाई पर बना हुआ है तेज हावा और लहरों की बीच इस चलती हुई ट्रेन का सफर बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है जब ये ट्रेन इस ब्रिज पर पहुंसते हैं तो लोगों की सांस से अटक जाती है फिर भी लोग इस ट्रेन में सफर करना एडवेंचर समझते हैं क्या आपको पता है 1964 में एक साइकलोन आने की वज़े से इस ब्रिज पर चल रही एक ट्रेन पटरी से नीचे गर गई थी इसलिए इस रेलवे ब्रिज को सबसे खतरनाक ट्रैक्स में से एक माना जाता है तो दोस्तों अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लेगी और आप आगे भी ऐसी अमेजिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बैल को आन कर दो ताकि हमारी फीचे वीडियो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास